हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम एक ये DIY बनाएंगे। कैसे बनाया देखो, ये किस तरह का मैं गुल्लक लेके आई थी मार्केट से, ये वाली। तो इससे ही मैंने ये पेंट बनाया है जो अभी आपने शुरू में देखा, जिन्होंने मेरे दिवाली की डेकोरेशन देखी है उन्होंने भी देखा होगा। तो मैंने इस पर वाइट पेंट कर लिया है और इस पर जो लाइनिंग बनी हुई है ना, इनमें मैं कर रही हूँ येलो कलर। मतलब डिटेलिंग आप अपनी पसंद से कर सकते हैं, चाहे तो आप इसकी पत्तियों को पीला कर दीजिए और जो गहराई वाला लाइनिंग है उनको लाइट छोड़ दीजिए। मैंने लेकिन गहराई वाले को कलर किया है और जो इसका ऊपर का बेस था उसको ऐसे ही छोड़ा है, उस पर कुछ और काम करूँगी। तो दिवाली का डेकोरेशन देखा है ना, उन्हें अच्छे से देखा होगा कि मैंने इनको कैसे बनाया है। तो अब इन पत्तियों पर मैं इस तरह ही ग्रीन कलर की हल्की हल्की सी बहुत जीरो नंबर के ब्रश से पत्तियां बना रही हूँ। और ये DIY मैंने बनाए तो दिवाली से पहले थे, लेकिन इनकी वीडियो अपलोड नहीं की थी। ये तो आपने रखे हुए तो मेरे घर में देखे ही होंगे कि कहाँ कहाँ मैंने इनको प्लेस किया है, लेकिन मैंने इन्हें कैसे बनाया है मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ। और ये बिल्कुल बहुत ही मतलब कम बजट वाले मैं कोशिश करती हूँ कि बिल्कुल सस्ते में घर सज जाए। तो मैंने पूरे पे इस पर डिटेलिंग कर लिया है। ये ऊपर नीचे गोल्डन वर्क किया है, कलर किया है इस पर, और ये अब मैं इस पर थोड़े से मिरर लगा रही हूँ। गोल राउंड वाले जो मेरे पास मिरर रखे थे ना, वही वाले मैं इस पर लगा रही हूँ मिरर, क्योंकि मिरर लगाने से ना थोड़ी सी चमक बढ़ जाती है सो पीस की, वो ऐसा लगता है कि आप इसको ख़रीद के लाए हैं। और जब ये गुल्लक पूरी बन के तैयार हुई तो आप ये समझिए कि अगर आप इसको मार्केट में लेने जाएं तो वन थाउजेंड का आपको कम से कम ये मिलेगा पीस। और इसको गुल्लक को मैं हंड्रेड रुपीज़ की लेके आई थी, सिंपल बिल्कुल सादे वाली हंड्रेड रुपीज़ की, और डेकोरेट खुद किया है, वो आप देख सकते हैं। और ये बिल्कुल बन के तैयार हो गई है गुल्लक। और जो इसके लकड़ी के सेल्फ भी मैंने दो तीन बनाए हैं, जो बेकार लकड़ी पड़ी थी ना, जैसे बेकार लकड़ी से मैंने मिरर वर्क किया था, उसी तरह से मैंने ये वॉल सेल्फ भी बनाए हैं। कुछ डेकोरेटिव आइटम ऐसे ही ढूंढ ढूंढ के तीन चार मैंने इसमें बनाए हैं। तो ये देखो गुल्लक मेरी बन के तैयार हो गई है, देखो कितनी सुंदर लग रही है। और इसमें आप पैसे भरते रहिए, बहुत दिनों में भरेगी, खूब सारे पैसे जमा कर लेगी अपने आप में। तो ये इस तरह की थी, देखो अब ऐसी हो गई है, जैसा आप देख सकते हैं स्क्रीन पे उस तरह की थी, अब ये ऐसी हो गई है। और ये एक बहुत ही सुंदर मेरे घर का एक कोना इसने बहुत ही सुंदर कर दिया था।
अब चलते हैं नेक्स्ट DIY की तरफ। किचन की सफाई के में मेरे को मिला था ये वाला एक कांच का जार जो खाली हो गया था, इसमें जैम वगैरह था कुछ, तो मैंने इस पर लेस लगा दी है। ऊपर लगाई है मोती वाली लेस। इसके बाद ये फिर जो स्टोन वाली लेस आती है ना, ये मतलब आर्ट पूरे स्टोन नहीं होते, प्लास्टिक वाले होते हैं, तो ये कट जाते हैं कैंची से, सिलाई भी हो जाती है इनके ऊपर। तो मैंने पहले तो ये मोती वाली इस पर प्लेस कर दिया है। ये मैं बना रही हूँ एक कैंडल होल्डर। इसमें आप लाइट दिया जला के रख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मैंने तो दिवाली पे इसको decorate किया था, इसमें मैंने दिया लगा रखे रख रखा था उर्ली के अंदर। कांच का जार है तो आप पानी में भी रख सकते हैं, उसके अंदर दिया रख दीजिए। तो मैंने इस तरह decorate किया था। आप मेरा दिवाली वाला डेकोरेशन देखना तो आपको उसमें ये दिख जाएगा दिवाली वाला वाले व्लॉग में। और ये काम मैं रात को कर रही थी, लगभग ऐसा हो रहा होगा ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम। मुझे एकदम याद आया कि मैं इसको बना देती हूँ अभी, फिर टाइम नहीं मिलेगा, तो मैंने तभी इसको रात को ही बना के रख दिया था। और वाकई में ये बहुत सुंदर पीस बन के तैयार हुआ था। और इसके लिए तो मुझे मार्केट से कुछ भी नहीं लेना पड़ा, ये सब चीज़ें मेरे पास हैं तो ये सब मतलब रखा था और जार मिल गया मेरे को। बस अचानक सफाई की तो एक खाली जार मिल गया, मैंने सोचा चलो बना लेते हैं एक कैंडल होल्डर। और यही चीज़ें मार्केट में बहुत महंगी मिलती हैं, बस थोड़ा सा हमारा एफर्ट होना चाहिए तो हम घर में ही बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें बना लेते हैं। और ये चीज़ें ऐसा नहीं है कि आप इन्हें दिवाली पे ही decorate कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपके घर में जहाँ भी जगह है आप बनाइए, सजाइए। सजा हुआ घर तो हमेशा ही सुंदर लगता है। और आप जब चाहें, जब दिवाली, जब आप चाहें जब त्यौहार, त्यौहार तो त्यौहार के टाइम पे आते हैं, लेकिन हम अगर चाहें तो हम रोज़ त्यौहार मना सकते हैं अच्छे से। अपने घर को साफ़ सुथरा सजा के रखिए तो रोज़ त्यौहार ही होते हैं। अब वीडियो मेरी काफ़ी लेट हो गई है अब की बार, बस थोड़ा सा मन नहीं था वीडियो बनाने का। बेटे की तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी तो उसकी वजह से बस मैं थोड़ी डिस्टर्ब थी, तो इसलिए मैंने नहीं बनाई वीडियो। तो आज सोचा चलो ये एक वीडियो रखी थी मेरे पास तो कि चलो इसी को अपलोड कर लेते हैं। तो अभी देखो ये लेस मेरी दोनों तरफ लग गई है इसमें। अभी मैं इसके बीच में जो ये जो खाली जगह बची है ना, तो इसमें मैं ये मेरे पास वन साइडेड मोती रखे हैं, मतलब एक साइड से प्लेन होते हैं ये, एक साइड से इनके गोल होते हैं, तो वो वाले मोती मैं इस पर लगा दूँगी, डबल लेयर में लग जाएंगे क्योंकि काफ़ी स्पेस है इसमें बीच में। और मैंने जानबूझ के छोड़ा है ये इतना, नहीं तो मैं लेस थोड़ी चौड़ी भी लगा सकती थी इसमें, ताकि इसमें एक सुंदर सा गेटअप आ जाए। तो ये इस तरह करके मैं इसमें फेवी बॉन्ड है जिसकी मदद से मैं लगा रही हूँ। और फेवी बॉन्ड से लगाने से ना तो थोड़ी देर हिल जाते हैं मोती, अगर कोई मतलब आड़ा टेढ़ा हो गया तो आप उसको हिला के ठीक कर सकते हैं।
तो इस तरह मैं इस पर पूरी पे मोती लगा लूँगी और ये मेरा एक कैंडल होल्डर बन के तैयार हो जाएगा। और ये बन के बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा और मुश्किल से इसमें मेरे को बनाने में दस मिनट लगे थे। और दस मिनट में एक सुंदर चीज़ बनी, क्योंकि सारा सामान घर में ही था, लाना तो कुछ मार्केट से था नहीं, फटाफट बनाया और ये कैंडल स्टैंड तैयार। अब बहुत ही प्यारा लग रहा था सजाने के बाद भी। देखो ये तैयार हो गया है। अभी मैं आपको इसको डेकोरेट भी करके दिखाती हूँ। अभी मेरे पास एक मोमबत्ती रखी है, तो आप उसे इस तरह सिंपल ये रखिए जार, इसके अंदर ये मोमबत्ती रख दीजिए और इसको आप ऐसा जला दीजिए, तो ये रखी हुई भी बहुत सुंदर लगेगी। नहीं तो आप इसके अंदर इतनी बड़ी मोमबत्ती नहीं रख सकते, तो सिंपल आप इसके अंदर दिया भी रख सकते हैं, जैसा आपकी इच्छा हो आप वैसा कर सकते हैं। और कभी भी इसको सजा सकते हैं अपने घर में। कितना प्यारा लग रहा है ना, बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुआ है। ये मेरा सेकंड DIY था जो मैंने घर में ही तैयार किया है। अब चलते हैं, थोड़ा सा पौधों का भी काम मैंने किया है। जो ये बचे हुए पौधे थे ना, इन पर सब पे आँख नाक बनाई थी। ये मैंने दिखा तो आपको पहले भी दिया था, लेकिन कैसे कैसे किया है, कितना एफर्ट लगाया है मेरा, ये मैंने वीडियो कम ही बनाई है। तो इस तरह मैंने पहले इनको येलो पेंट किया, फिर स्माइली बनाई, फिर अब इनकी, इनका काम बचा था ये आँखें बनाने का, तो इनमें मैं ये वाइट डॉट लगा रही हूँ। अब मेरे छोटे छोटे से ये बेकार काले काले से गमले सब सज के तैयार हैं। ये बड़े गमलों पे भी मैंने कर दिया जो नीचे रखे हैं सारे, ये मैंने वीडियो में आपको दिखाया है दिवाली वाली में। तो ये मेरे सारे गमले बन के तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं आप कितने प्यारे लग रहे हैं। और ऐसे ही अपने घर के कॉर्नर को आप डेकोरेट करिए। और अगर mere channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। राधे राधे।